आदमी पार्टी की ओर से आम आदमी पार्टी का आज हल्ला बोल नजर आएगा। हल्ला बोल के जरिए kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर प्रदर्शन करेगी आम आदमी पार्टी। देश में कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन होगा। दिल्ली पुलिस ने फिलहाल बयान दिया है, आपको प्रदर्शन करने की अनुमति नहीं मिली है, पीएम आवास घेराव की इजाजत नहीं मिली है, प्रदर्शन करने वालों को किया जाएगा गिरफ्तार। तो इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी देखिए, लगातार दिल्ली के सीएम अरविंद kejriwal की गिरफ्तारी के बाद से आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता, नेता, मंत्री विरोध कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं और ऐसे में पहले से ही आम आदमी पार्टी ने पीएम आवास के घेराव के लिए प्लानिंग तैयार की थी, लेकिन फिलहाल दिल्ली पुलिस ने यह स्पष्ट कर दिया है कि अगर कोई भी पीएम आवास के इर्द गिर्द घूमता नजर आया, चाहे वो नेता हो चाहे वो कार्यकर्ता हो, उसे तुरंत गिरफ्तार किया जाएगा, तुरंत उसे हिरासत में लिया जाएगा। पीएम आवास के घेराव की प्लानिंग आम आदमी पार्टी की पहले से तैयार है। दिल्ली के सीएम अरविंद kejriwal अभी भी जेल की सलाखों के पीछे, 28 मार्च को उनका जो रिमांड है वो खत्म होगा, लेकिन उससे पहले लगातार आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता और नेता विरोध करते, प्रदर्शन करते नजर आ रहे हैं। पीएम आवास का घेराव करने की प्लानिंग इसलिए भी की गई क्योंकि bjp के खिलाफ और केंद्र सरकार के खिलाफ आम आदमी पार्टी एक मुहिम शुरू कर चुकी है और उस मुहिम के जरिए न केवल दिल्ली के सीएम अरविंद kejriwal को किस तरह से फंसाया जा रहा है इसका आरोप bjp पर लगाया जा रहा है, बल्कि साथ ही साथ भारतीय जनता पार्टी के शासन में किस तरह से मनचला रवैया ed का, cbi का, जितने भी केंद्रीय एजेंसियां हैं उनका नजर आ रहा है, उसे भी दिखाने की कोशिश आम आदमी पार्टी कर रही है।